हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आपका प्यारा channel I S P C science में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, इससे पहले वाले वीडियो में हम लोग लाइट से संबंधित जितने भी प्रश्न थे घटना चक्र में दिए हुए सबका हम लोग निचोड़ पढ़े थे। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग सेमीकंडक्टर मतलब अर्धचालक से संबंधित घटना चक्र में जितने भी प्रश्न होंगे, जितने भी थ्योरी कॉन्सेप्ट होंगे, सारा का निचोड़ हम लोग पढ़ने जा रहे हैं टॉपिक वाइज। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोग देखते हैं सेमीकंडक्टर के बारे में, ठीक है। तो हम सभी जानते हैं जो तत्व होता है उसका तीन रूप होता है, एक धातु होता है, एक अधातु होता है और एक उपधातु होता है, मतलब मेटल, नॉन मेटल और एक होता है सेमीकंडक्टर, ठीक है। सेमीकंडक्टर क्या होता है, तो सेमीकंडक्टर दोनों की तरह चाल रखता है, दोनों की तरह गुण रखता है, मेटल की तरह भी और नॉन मेटल की तरह भी, ठीक है। तो ये बेसिक जानकारी आप जानते हैं। चलिए अब देखिए, सेमीकंडक्टर का बहुत सारे एग्जाम्पल है, दो ही एग्जाम्पल आपको बार बार पूछा जाता है जिसको आपको ध्यान रखना है। एक ध्यान रखना है सिलिकॉन और एक ध्यान रखना है जर्मेनियम, सिलिकॉन और जर्मेनियम, ठीक है। तो ये एग्जाम्पल आपको ध्यान रखना है, सिलिकॉन और जर्मेनियम जो है सेमीकंडक्टर का एग्जाम्पल है। इसके अलावा भी होता है लेकिन वो आपसे नहीं पूछा जाता है, जनरली सिलिकॉन और जर्मेनियम ही बार बार आता है। सेकेंड आपको ध्यान रखना है, जब हम सेमीकंडक्टर को, ठीक है, जब हम सेमीकंडक्टर को मतलब अर्धचालक को गर्म करेंगे तो उसका जो चालकता है वो तो बढ़ेगा, लेकिन उसका जो प्रतिरोध है, ठीक है, वो घटेगा। चालकता का मतलब हो गया आपका कंडक्टिविटी और प्रतिरोध का मतलब हो गया रेसिस्टेंस, ठीक है, क्लियर है। तो याद रखना है। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ नोट में लिख लीजिएगा, मेटल में ऐसा नहीं होता है। मेटल में अगर धातु के बारे में बात करेंगे तो धातु में क्या होता है, टेम्परेचर अगर बढ़ाइएगा तो उसका जो चालकता होता है, उसका जो कंडक्टिविटी होता है वह क्या होता है, घटता है। लेकिन यहाँ पे देखिए अर्धचालक में उल्टा हो रहा है, ठीक है। तो अर्धचालक में ध्यान रखना है, जब टेम्परेचर हम बढ़ाएंगे, गर्म करेंगे तो उसका चालकता जो है बढ़ेगा, लेकिन उसका जो प्रतिरोध है घटेगा। कहीं प्रतिरोध का उल्टा हो गया चालकता, प्रतिरोध अगर घटेगा तो चालकता क्या होगा, बढ़ेगा। अगला है, ट्रांजिस्टर बनाने में उपयोग किया जाता है, ठीक है। तो ट्रांजिस्टर बनाने में सेमीकंडक्टर का इस्तेमाल होता है, अर्धचालक का इस्तेमाल होता है, और उस अर्धचालक को हम लोग क्या बोलेंगे, सिलिकॉन। सिलिकॉन का इस्तेमाल होता है ट्रांजिस्टर को बनाने में। अगला पॉइंट है zero degree kelvin. Zero degree kelvin का मतलब हो गया माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस। इस टेम्परेचर को हम लोग बोलेंगे परम शून्य तापमान। इस टेम्परेचर पर क्या होता है, अर्धचालक का जो चालकता होता है, याद रखेंगे, वो शून्य हो जाता है, ठीक है। तो जीरो डिग्री केल्विन या माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस, जिसको हम लोग बोलते हैं परम शून्य तापमान पर जो अर्धचालक है उसका जो चालकता है, ठीक है, वो शून्य हो जाता है और इसका जो प्रतिरोध है वो क्या हो जाता है, अनंत हो जाता है। याद रखेंगे, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है।
और इस कारण क्या होगा, चालकता तो शून्य हो गया, चालकता शून्य हो गया तो यह जो है आपका किसके तरह बिहेव करेगा, तो यह अचालक की तरह बिहेव करेगा। और कैसा अर्धचालक हो जाएगा, बहुत ही अच्छा हो जाएगा, मतलब आदर्श अचालक बन जाएगा। मतलब इसे कोई भी करंट अब उस अर्धचालक से पास नहीं होगा। कितना टेम्परेचर पर, जीरो डिग्री केल्विन टेम्परेचर पर, ठीक है। यहाँ पे ध्यान रखेंगे केल्विन में डिग्री हम लोग इस्तेमाल नहीं करते हैं, ठीक है, हम लोग सेल्सियस और फ़ारेनहाइट में ही डिग्री का इस्तेमाल करते हैं, तो ध्यान रखेंगे। यहाँ पे लिखना सही नहीं है, इसको मिटा देते हैं। अगला पॉइंट है, इसमें चालकता इलेक्ट्रॉन एवं होल्स के द्वारा होता है। अर्धचालक में जो चालकता जो आ रहा है अर्धचालक का, वो किसके कारण होता है, तो इलेक्ट्रॉन के कारण और होल्स के कारण। अर्धचालक में जो चालकता होता है दो के कारण होता है, एक इलेक्ट्रॉन के कारण और एक होल्स के कारण, ठीक है, तो इसको आप ध्यान रखिएगा। अब हम लोग पढ़ेंगे अतिचालक के बारे में, ठीक है। अतिचालक नामे से जाहिर है, जिसको इंग्लिश में बोलेंगे सुपर कंडक्टर। तो अतिचालक में क्या ध्यान रखना है, तो देखिए कुछ ऐसे पदार्थ होते हैं जिनका चालकता जो होता है बहुत ही अधिक होता है, ठीक है, मतलब उनका प्रतिरोधकता जो होता है वो शून्य हो जाता है, जीरो हो जाता है। तो देखिए प्रतिरोधकता जितना कम होगा उतना ही अच्छा कंडक्टर होगा, बात समझ रहे हैं। इसलिए सिल्वर जो होता है, सिल्वर का प्रतिरोधकता कम होता है, इसलिए सबसे अच्छा कौन हो जाएगा, सिल्वर हो जाएगा। लेकिन कुछ ऐसे पदार्थ हैं जिनका प्रतिरोधकता लगभग शून्य के बराबर हो जाता है और इसीलिए वो इतना अधिक करंट को पास कर सकते हैं, इसीलिए उसको हम लोग बोलेंगे अतिचालक, ठीक है। तो अतिचालक में ध्यान रखेंगे पारगम्यता या प्रतिरोधकता जो होता है क्या होता है, शून्य होता है, इसको आपको ध्यान रखना है। अगला पॉइंट है, अतिचालक की अवस्था में धातुओं का तापमान जीरो डिग्री केल्विन या माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे ध्यान रखना है कोई भी पदार्थ जो है अतिचालक कब होगा, तो ध्यान रखिएगा जब ताप को बहुत कम कर देंगे, मतलब जीरो पॉइंट वन केल्विन से दस केल्विन के बीच में ही कोई अतिचालक बन सकता है। ताप को एकदम कम करेंगे तो कोई पदार्थ जो है अतिचालक हो सकता है, वो भी सब पदार्थ नहीं, कुछ ही पदार्थ है गिने चुने, ठीक है। जैसे मतलब अल्युमिनियम बन सकता है, कैडमियम बन सकता है, ठीक है, लीड बन सकता है, टंगस्टन बन सकता है, ये सब पदार्थ बन सकता है, ठीक है। तो ये जब बनेगा, कब बनेगा, जब ताप को बहुत कम कर देंगे, लगभग जीरो के समान कर देंगे या जीरो पॉइंट वन केल्विन से दस केल्विन के बीच में रखेंगे तब अतिचालक प्रदर्शित करेगा, ध्यान रखेंगे, ठीक है। तो इसके लिए ताप बहुत कम करना पड़ेगा। तो वही यहाँ पे लिखे हैं, अतिचालक की अवस्था में धातुओं का तापमान जो होता है जीरो केल्विन या माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री होता है, ठीक है। इस ताप पे सब काम करेगा। अब आप पूछिएगा, यहाँ पे एक क्वेश्चन हो जाता है अधिकतम कितना ताप, तो अधिकतम एक सौ तैंतीस, एक सौ तैंतीस पे कुछ पदार्थ जो है वह अतिचालक की तरह काम करते हैं। एक सौ तैंतीस के ऊपर जो है कोई पदार्थ अतिचालक का काम नहीं करेगा। तो अतिचालक अधिकतम कितना ताप पर काम कर सकता है? तो 133, 133 के ऊपर कोई अतिचालक नहीं बन सकता है, ठीक है। और जो अतिचालक का जो समान ताप है वो कितना है? 0.1 केल्विन से लेकर 10 केल्विन तक। अब देखिए अगला पॉइंट है, यदि अतिचालकता का गुण समान ताप पर प्राप्त किया जा सके तो इससे बहुत धन की बचत होगी। अब देखिए अतिचालक बनाने के लिए ताप को तो बहुत कम करना पड़ेगा, और ताप को बहुत कम करने के लिए मतलब जीरो डिग्री केल्विन मतलब माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस, समझ रहे हैं कितना मतलब मुश्किल काम है। तो माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस को बनाना आसान काम तो है नहीं। सियाचिन इस सब पर जो है, या जो धरती का जो वो जो सबसे कम तापमान वाला है वो साठ सत्तर अस्सी के लगभग में है मान के चलिए। माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री बनाने के लिए एक बहुत बड़ा चुनौती है, वहाँ तक पहुँचने के लिए बहुत पैसा भी खर्च होगा, बहुत मेहनत भी लगेगा, है कि नहीं। तो अगर हम लोग उसको नॉर्मल टेम्परेचर पर अगर हम लोग अतिचालक बनाने में सफल होंगे तो कितना आसान हो जाएगा, काम भी हमारा बहुत आसान हो जाएगा, ज़्यादा करंट पास होगा और नॉर्मल टेम्परेचर पर। तो कोई अतिचालक अगर रूम टेम्परेचर पर काम करने लगेगा, नॉर्मल टेम्परेचर पर काम करने लगेगा, तो उससे फ़ायदा क्या होगा, धन का बहुत बचत होगा, ठीक है। लास्ट पॉइंट आपको ध्यान रखना है, ठीक है, सेरियम ऑक्साइड, ठीक है। सेरियम ऑक्साइड एक नया आविष्कार हुआ है। यह एक ऐसा पदार्थ है जो उच्च ताप पर अतिचालकता प्रदर्शित करता है, ठीक है। तो जितना उच्च ताप पर करे, मतलब 35 डिग्री पे, 25 डिग्री पे, 50 डिग्री पे, 100 डिग्री पर भी अगर अ, कोई पदार्थ जो है अतिचालकता प्रदर्शित करता है तो ये बहुत ही बेहतर है, है कि नहीं। लेकिन दिक्कत क्या है, अधिकतर जो अतिचालक हैं वो 0.1 केल्विन से लेकर 10 केल्विन के बीच में ही ये प्रदर्शित करते हैं अतिचालकता, और ये तापमान को लाना बहुत ही मुश्किल काम होता है और बहुत ज़्यादा इसमें पैसा भी लगता है, ठीक है। तो अभी फ़िलहाल में कौन बना है, सेरियम ऑक्साइड बना है, जो उच्च तापमान पर यह अतिचालकता प्रदर्शित करता है, ठीक है। तो दोस्तों इस तरह हम लोग सेमीकंडक्टर के बारे में सारा चीज़ को जान लिए। अगर आप इसका पीडीएफ चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका हम लिंक दे देंगे, जिससे आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। ये दोनों लैंग्वेज में है, हिंदी में भी और इंग्लिश में भी, जिससे इंग्लिश मीडियम के जो भी छात्र हैं उनको परेशानी अब नहीं होगा, ठीक है। तो इसको आप अच्छा से पढ़ लीजिए और इसका पीडीएफ आप डाउनलोड कर लीजिए। आशा करते हैं दोस्तों यह आपको अच्छा लगा होगा। और इस तरह का आप सीरीज में आप ज्वाइन करना चाहते हैं, चाह रहे हैं जी इस तरह का और भी आगे मैं वीडियो लाते रहूँ, तो आपसे बस एक ही रिक्वेस्ट है, आप इसे लाइक कीजिए और आप अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि जितना आप लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा तो मेरा हौसला बढ़ेगा और मुझे इससे प्रोत्साहन मिलेगा। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।